Hello everyone, welcome back to my channel makeup by Rekha से मैं रेखा। तो देखिए दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि फुल पैरों की वैक्स कैसे करते हैं। तो देखिए, वैक्स करने का मैं बहुत ही आसान तरीका बताऊँगी ताकि आप घर पर भी ये वैक्स कर सकते हैं। तो देखिए क्लाइंट की ग्रोथ, और ये देखिए बस मैं अभी करूँगी फुल पैरों पर वैक्स। तो आप बने रहिए मेरे साथ और देखिए पूरा वीडियो कि मैं वैक्स कैसे करती हूँ। तो देखिए मैंने पहले वैक्स गरम कर ली थी, मैंने वैक्स ली है ये एलोवेरा वैक्स। और देखिए मैं अभी इनके लगा रही हूँ वैक्स की लेयर। और देखो वैक्स की लेयर हमें है ना बालों की डायरेक्शन देख के ही लगानी चाहिए कि जिस डायरेक्शन में हमारे बाल है तो हमें उसी डायरेक्शन में लगानी चाहिए। तो देखो ज़्यादातर क्या मतलब सभी की वैसे जो ग्रोथ होती है पैरों की वो देखो नीचे की तरफ होती है, तो हमें नीचे की तरफ ही वैक्स लगानी चाहिए। और देखो हमें उसकी अपोजिट साइड पट्टी को खींच देना चाहिए। और देखो हमें वैक्स की लेयर जो है ना बहुत ही पतली लगानी चाहिए, इससे है ना बाल नहीं टूटते हैं और बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। ये देखिए, और देखो हमें स्किन को बहुत ही टाइट पकड़ के रखना होता है ताकि क्लाइंट के दर्द ना हो और बाल हमारे सारे अच्छे से आ जाए। तो देखो हम स्किन को अगर हल्का पकड़ेंगे तो हमारे बाल टूट जाते हैं। आपने देखा ना कई बार कि हमारी जो ग्रोथ अच्छी होने के बावजूद भी बाल टूट जाते हैं, तो वो हाँ इसलिए टूटते हैं कि हम स्किन को हल्का पकड़ते हैं। तो देखो हमें स्किन को बिल्कुल टाइट पकड़ के रखना होता है तब हम पट्टी को खींचते हैं। और देखो हमें मतलब डायरेक्शन में ही देख के वैक्स लगानी चाहिए, बालों की डायरेक्शन, और बहुत ही पतली लेयर। तो देखिए मैं अभी पूरे पैरों पर वैक्स कर रही हूँ और आप देख सकते हैं कि ये टैनिंग को भी साथ साथ रिमूव कर रही है। ये वैक्स बहुत ही अच्छी है। और देखिए मेरे चैनल पर मैंने बहुत सारी वीडियो डाली हुई है, मतलब वैक्स की ही, तरह तरह की वैक्स की, कि जैसे हैंड वैक्स कैसे करते हैं, अंडर आर्म्स वैक्स, और भाई ये कमर और पेट की वैक्स कैसे करते हैं, तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। और देखो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ फुल पैरों की वैक्स। तो देखिए, और भाई मैंने अभी बिकनी वैक्स भी डाल ली है एक, कि भाई बी लाइन पर वैक्स हम कैसे कर सकते हैं और कौन सी वैक्स कर सकते हैं। तो आप मेरे चैनल पर जाकर उन वीडियो को भी देख सकते हैं। और देखिए मैं अभी कर रही हूँ उनके घुटने पर वैक्स। और देखो मैंने घुटने को थोड़ा मोड़ लिया है ताकि पेन ना हो और घुटना टाइट हो जाए। तो ये देखिए बिल्कुल बहुत अच्छे से वैक्स हो रही है। और देखो कई तो क्लाइंट के साथ ऐसा करते हैं कि सिर्फ पैर पैरों पे वैक्स कर देते हैं। देखो मैंने नीचे जो फुट है हमारा, मैंने उस पर भी वैक्स करी है। देखो वहाँ पे बाल हो चाहे ना हो, लेकिन टैनिंग तो होती है। तो देखो टैनिंग रिमूव हो जाती है वहाँ से, हमें वैक्स पूरे पैर पर करनी चाहिए। तो देखिए मैं अभी कर रही हूँ वैसे इनकी थाई पर वैक्स। और देखो थाई जो होती है वो बहुत ही सेंसिटिव एरिया होता है, तो यहाँ पे हमें वैक्स के टेम्परेचर का भी ध्यान रखना होता है कि वो ज़्यादा गर्म ना हो।
ताकि क्लाइंट के भाई ज़्यादा गर्म लग गई तो स्किन भी जल सकती है। तो देखो हमें वैक्स की टेम्परेचर का भी बहुत ही अच्छे से ध्यान रखना होता है। और ये देखिए मैं बस अभी कर रही हूँ धीरे धीरे पतली पतली लेयर लगा के इनके पूरे पैरों पर वैक्स। और देखो जल्दी ही मैं अगर हो सका तो मैं देखो फुल बॉडी वैक्स भी आपको जल्द ही दिखाऊँगी कि हमें फुल बॉडी वैक्स कैसे करनी चाहिए। तो ये देखिए कितने अच्छे से वैक्स हो रही है और पूरी अच्छे से टैनिंग भी रिमूव हो रही है साथ साथ। तो अगर दोस्तों आपको मेरा वीडियो अगर अच्छा लगता हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को साथ में दबा दीजिए, तब भी मैं कोई भी वीडियो चैनल पर अपलोड करूँ तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। और अगर आपको किसी चीज़ की वीडियो चाहिए हो तो मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, मैं आपके लिए वीडियो बनाकर डाल दूँगी। अगर आपको किसी चीज़ के बारे में कुछ पूछना है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो ये देखिए मैं अभी बस इनके दूसरे पैर पर भी वैक्स ऐसे ही करूँगी। और देखो हमें, मैं फिर से कह रही हूँ कि हमें बालों की डायरेक्शन का बहुत ही ध्यान रखना होता है। देखो कई बार ऐसा होता है कि बालों की डायरेक्शन भाई किसी तरफ होती है और हम वैक्स को लगा के आ, कर किसी तरफ देते हैं, तो देखो उससे है ना क्लाइंट के दाने होने का भी डर रहता है और हो भी जाते हैं। तो देखो हमें बालों की डायरेक्शन का बहुत ही ध्यान रखना होता है। तो देखिए बस मैं अभी फटाफट दूसरे पैर को भी कंप्लीट कर दूँगी और आप बने रहिए मेरे साथ और बताना ज़रूर कि भाई वीडियो कैसा लगा। और देखो बस मैं अभी फटाफट कर रही हूँ इस पैर पर भी वैक्स इनकी। और फिर देखो मैं जैसे बैठी हूँ ना अभी, मैं ये बस आगे आगे के पैरों पे ही करूँगी कंप्लीट ही, मतलब कि जो आगे का हिस्सा है पैर का, और मैं पीछे के जो पैर पैर रह जाते हैं कुछ एक दो पट्टी ही रह जाती है, ज़्यादा नहीं रहती, वो मैं या तो बेड पे लिटा के करती हूँ इनकी पैरों की वैक्स या फिर मैं इनको खड़ा करके कर दूँगी। तो आप देखना पूरी वीडियो कि भाई मैंने इनके फुल पैरों की वैक्स कैसे करी है और ये बहुत ही आसान तरीका है। तो ये देखिए मैं अभी इनके कर रही हूँ घुटने पर वैक्स। और देखो दोस्तों अभी चैनल है नया ही, अगर भाई कुछ ऐसा आपको लगे तो प्लीज़ बताना मुझे कमेंट बॉक्स में कि भाई मैं बस अभी धीरे धीरे कर ही रही हूँ चैनल को ग्रो। तो ये देखिए बस मैं अभी इनकी कर दूँगी दूसरी थाई पर भी वैक्स। और देखो थाई पर भी हम बहुत ही अच्छे से स्किन को टाइट पकड़ के रखेंगे और तब हम वैक्स को अपोजिट साइड खींचते चले जाएँगे। तो ये देखिए कितनी जल्दी से और कितनी ईजिली वैक्स हो गई है।
तो देखिए आगे के पैरों की वैक्स हो चुकी है भाई, और जो पीछे अभी थोड़े बहुत ही बचे हैं भाई बाल, तो वो देखिए मैं कैसे करती हूँ अभी। तो मैं देखिए अभी क्लाइंट को मैंने लिटा लिया है फेशियल बेड पर, और देखो अभी जो थोड़े बहुत रह गए थे इनके बैक के ये बाल, तो ये देखो मैं अभी फिर लिटा के कर रही हूँ इनकी वैक्स अभी। तो ये देखिए हम कैसे कर सकते हैं। तो देखो मैं यहाँ पे भी ऐसे ही डायरेक्शन देख के वैक्स लगा रही हूँ और पट्टी को अपोजिट साइड खींचती जा रही हूँ। तो देखो इनके पैरों की वैक्स बहुत ही अच्छी हुई थी और बहुत ही सारी टैनिंग साफ़ हो गई थी। और देखिए फिर वैक्स करने के बाद हमें भाई जेल या कोई भी क्रीम या लोशन हमें क्लाइंट के पैरों या हाथों पर जहाँ पर भी हम वैक्स करेंगे वहाँ पर हमें उसकी मसाज कर देनी चाहिए ताकि क्लाइंट के कोई भी दाना या कोई भी रैशेस वगैरह ना हो। तो देखिए बिल्कुल ही दोनों पैर बस मेरे कंप्लीट हो चुके हैं। और बस आप देखिए पूरा वीडियो और हम मिलते हैं अगली वीडियो में। और देखो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और मिलते हैं हम अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और आप देखिए पूरा वीडियो।